Morning students. Today we are going to study chapter 12 Political Developments Harshavardhan in Social Science. ठीक है, Harshavardhan के समय पे जो भी पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुआ था, है ना, उसके बारे में हम इस चैप्टर में रीड करेंगे। Introduction. After the downfall of the Guptas, a number of new dynasties appeared in different parts of India. They included the Vardhans and the Mukharis in the north and the Chalukyas and the Pallavas in the south. जब गुप्त वंश का, जिसको गोल्डन एज कहा जाता था, है ना, मतलब गुप्त लोग जो थे उस समय का जो काल है, उस सम, वो जो समय था उसको किस नाम से जाना जाता है? गोल्डन एज के नाम से, है ना। जब गुप्त राजाओं का डाउनफॉल हो गया था या पतन हो गया था, उसके बाद क्या हुआ था कि भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में, है ना, अलग-अलग नई-नई डायनेस्टीज का उदय हुआ था या कई सारी डायनेस्टीज आ गई थी, है ना। जिसमें कौन-कौन शामिल थे? नॉर्थ में हम लोग देखें, भारत में नॉर्थ में तो वर्धन्स एंड मुखार, मौखारीज, ठीक है। एंड साउथ में देखें तो कौन-कौन सी डायनेस्टी थी? चालुक्यास एंड पल्लवास, ठीक है। The Vardhans, the dynasty of the Vardhans ruled at Thaneshwar, now in Haryana, and rose to power in the course of time. The first great king of this dynasty was Prabhakar Vardhan. जो वर्धन डायनेस्टी है, ठीक है, आ, इसने कहाँ पर शासन किया था? थानेश्वर में। अब कहाँ पर है ये थानेश्वर? हरियाणा में, ठीक है। आ, ये उस समय पर पावर में था, है ना, या शक्तिशाली साम्राज्य, शक्तिशाली वंश था, ठीक है। एंड जो यहाँ, यहाँ का जो मतलब इस वंश का जो राजा था, है ना, महान राजा, पहला महान राजा, उसका नाम क्या था? प्रभाकर वर्धन, है ना। प्रभाकर वर्धन के दो बेटे थे और एक बेटी थी, ठीक है। उन दोनों बेटे के नाम क्या था? एक का नाम था राज्यवर्धन और दूसरे का क्या नाम था? Harshavardhan. और जो उसकी बेटी थी उसका नाम क्या था? राज्यश्री, ठीक है। उसने अपनी बेटी की शादी कहाँ किससे कर दी थी? ग्रहवर्मन से कर दी थी, जो कि कन्नौज का मुखारी रूलर था, ठीक है, मुखारी वंश का शासक था, ठीक है। Rajyavardhan. After Prabhakar Vardhan's death, the elder son Rajyavardhan came to the throne. Just at that time the ruler of Malwa killed Grahavarman and imprisoned Rajyashri, the widowed queen. जब प्रभाकर वर्धन की डेथ हो गई उसके बाद उसका जो बड़ा बेटा था राज्यवर्धन, वो राजा बना, ठीक है, वो सिंहासन पर बैठा, है ना। उसी समय पर जो मालवा का जो शासक था उसने ग्रहवर्मन को मार दिया, है ना, और राज्यश्री जो कि प्रभाकर वर्धन की बेटी थी, ठीक है, उसको बंदी बना लिया, है ना। ये विडो विधवा रानी थी, ठीक है। एंड राज्यवर्धन ने अपनी जो ब्रदर इन लॉ था, मतलब अपना जो जीजा था, उसकी मौत का बदला लेने के लिए जो शशांक था उससे युद्ध वगैरह किया। शशांक कौन था? बंगाल का राजा था, ठीक है। और लेकिन इसको क्या किया? मार दिया गया इसके द्वारा, शशांक के द्वारा, ठीक है। Harshavardhan, Harshavardhan ने कब से कब तक शासन किया? 606 से लेकर 647 एडी तक। It was in this state of sorrow that Harshvardhan, the younger brother of Rajyavardhan, came to the throne in 606 AD.
ये जो समय था दुख का समय था, है ना। राज्यवर्धन, जो Harshavardhana जो था वो अपना जो बड़ा भाई था, है ना, आ, कौन था बड़ा भाई? राज्यवर्धन। राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद ये राजा बना, है ना, 606 में, ठीक है। Harshavardhana जो था उस समय 16 ईयर का एक छोटा बालक था, ठीक है, 16 ईयर्स का ही था, सिर्फ 16 ईयर एज थी, है ना। उस समय इसका राज्याभिषेक किया गया या राजा बनाया गया, है ना, और इसने अपनी सिस्टर की जान बचाई थी, है ना, Harshavardhana ने। ऐसा कहा जाता है कि उस समय उसकी सिस्टर जो थी वो जेल से भाग गई थी, है ना, बंदीगृह से, और अपने आप को जलाने जा रही थी, ठीक है, तो उसने अपनी बहन को बचाया था, ठीक है। फिर थानेश्वर और कन्नौज जो क्षेत्र थे, है ना, यहाँ के साम्राज्य को उसने यूनाइटेड किया, मतलब एकत्र किया, ठीक है, इकट्ठा कर लिया, एंड कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया। Wars and conquest of Harshavardhana, Harshavardhana के द्वारा जो युद्ध किए गए हैं और जो जीत हासिल की गई, ठीक है। After strengthening his position Harsh thought of conquering his neighbouring lands, मतलब कि अपनी पोजीशन को मजबूत करने के बाद हर्ष जो है वो, Harshavardhana जो थे वो क्या चाहते थे, आ, मतलब कि जो नेबरिंग लैंड्स थे, आसपास के जो क्षेत्र थे, उनको कॉन्कर करना चाहते थे। He marched against Shashank but could not crush him. However in the fifth first six years of his reign Harsh occupied eastern Punjab, Uttar Pradesh, Bihar, Bengal and Orissa. ठीक है, इसलिए जो शशांक जो था, जिसने इसके, मतलब कि बड़े भाई की को मारा था या उसका मर्डर किया था, ठीक है, उससे बदला लेना चाहता था, इसलिए उसके खिलाफ ये गया, है ना, लेकिन उसको क्रश नहीं कर पाया, ठीक है। स्टार्टिंग के जो सिक्स ईयर थे, इसने जब साम्राज्य किया था या राज्य किया था, उसके जो सिक्स ईयर थे उस समय पर Harshavardhana ने ईस्टर्न पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, उड़ीसा इनको जीत लिया था, ठीक है। He maintain friendly relations with the rulers of Assam and Vallabhi Gujarat. इसके बाद इन्होंने अपने मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए थे, कहाँ के शासक से? असम एंड वल्लभी के शासक से, uh, मतलब मित्रता कर ली थी। वल्लभी कहाँ है? गुजरात, ठीक है। Harsh fought a war with Pulakeshin second, the powerful ruler of the Chalukyas of the Deccan. Harshavardhana ने पुलकेशिन सेकंड के साथ युद्ध किया था, जो कि चालुक्य राजा था, ठीक है, और चालुक्यों का सबसे शक्तिशाली राजा माना जाता था, ठीक है, और जो कहाँ पर शासन कर रहे थे लोग? डेक्कन में या साउथ में, ठीक है। But he did not succeeded, succeed and suffered heavy losses. Uh, so Harsh failed to cross the river Narmada. Harsh maintained good relations with China, Persia and other neighboring countries. ठीक है, फिर क्या हुआ कि ये सक्सेस नहीं हो पाया, है ना, इस युद्ध में, और बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ इसको, ठीक है। Harshavardhana जो था उसने मतलब नर्मदा रिवर को क्रॉस नहीं कर पाया, और चाइना, है ना, पर्सिया और भी अदर जो पड़ोसी देश हैं उनके साथ इनके अच्छे रिलेशन बन चुके थे, ठीक है। इस Chapter का जो आगे का पार्ट है वो हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। Thank you.